हेलो मेरे नियोजित नियमित बीपीएससी चयनित शिक्षक साथी शिक्षा जगत से जुड़े तमाम प्रकार के अधिकारी और युवाओं को अभिनंदन। टुडे न्यूज में आप सभी का स्वागत है। सक्षमता वन जीरो में शामिल शिक्षक जो फर्जी शिक्षकों का एक मिसमैचिंग लिस्ट हुआ है जारी। साथ ही साथ आपको बता दें कि बीपीएससी टीआरई थ्री जीरो के लिए क्या अपडेट आ रहे हैं, वेतन एरियर को आवंटन आज हुआ। जी हाँ फ्रेंड्स, इस पर भी बात करेंगे, सभी ताज़ा तरीन खबरों पर बात करेंगे। तो फ्रेंड्स आपको बता दें कि सक्षमता वन जीरो पास एक लाख सतासी हज़ार शिक्षकों में लगभग अस्सी शिक्षकों का मिसमैचिंग नंबर जारी हुआ है, जिसमें एक ही रोल कोड, रोल नंबर कह सकते हैं, या आधार या पैन या टी टी एस टी टी जो है मिसमैचिंग दिखा रहा है। इन शिक्षकों को अब बुलाया जाएगा एस सिद्धार्थ के कार्यालय पर। जी हाँ, जहां पर एस एस के के पाठक पहले पूर्व में इसका चेक इन अभियान करते थे, उस अभियान को ये आगे बढ़ाएंगे और जो फर्जी शिक्षक है, जो मिसमैचिंग है, उनको पूरे डॉक्यूमेंट के साथ जो है बुलाया गया है। आगे बात करें बीपीएससी टीआरई थ्री जीरो का, आप जानते हैं कि कल से आपका जो है जिला जो है मालूम चल जाएगा और उसके बाद जो है आपका सेंटर जो होगा वो तो जानते हैं कि दो दिन पूर्व मिलता है आपका कि सेंटर किस पर है। तो फ्रेंड्स कल आपको जिला प्राप्त हो जाएगा। बीपीएससी टीआरई जीरो थ्री जीरो के जितने भी शिक्षक साथी या अभ्यर्थी, नए अभ्यर्थी जो भरे हैं उनके लिए। आगे बात करते हैं वेतन एरियर को लेकर के आज आवंटन हुआ है जारी। फ्रेंड्स जी हाँ, आप इस वेतन एरियर आवंटन की जो राशि है देख सकते हैं टेलीग्राम में, जिसका लिंक इस वीडियो के जस्ट नीचे दिया रहता है और उसमें हमने उसका पीडीएफ सेंड कर दिया गया है। सवाल यह है, उस पीडीएफ पर मैंने जब गौर किया, जब ये राशि सभी जिला में शो नहीं की, तब से जाकर के पुनः एक बार जो है इस राशि को आवंटन किया गया है सभी जिला के लिए। तो सवाल ये है कि सिवान का भुगतान भी हो गया, जैसे कि आप जानते हैं अनथेटिक है। ज़रा उस पीडीएफ को खोलिए और देखिए, उस पीडीएफ में सिवान का भी आवंटन है। तो सवाल ये है कि कौन और किस की बात मानी जाए, शिक्षा विभाग की बात मानी जाए या अभी तत्कालीन आवंटन प्राप्त हुआ है उसको माना जाए, जिसमें पाँच जुलाई 2024 का सिग्नेचर लगा हुआ है। तो फ्रेंड्स सिवान का इस हिसाब से आवंटन प्राप्त नहीं होना चाहिए जिस हिसाब से पूर्व में था। तो सिवान के जिला का भुगतान कैसे हुआ, सवाल ये है। तो ये नियोजित शिक्षकों के लिए जो है आवंटन की राशि है और इसका टेलीग्राम में आप लेटर ले सकते हैं, जिसका लिंक जस्ट वीडियो के नीचे दिया रहता है। अगर आप टेलीग्राम से जुड़े हैं तो उसको क्लिक मात्र से आप उसमें जुड़ जाइएगा। आगे बात करते हैं मिशन दक्ष को लेकर के एक्शन में पुनः आई सरकार और शिक्षा विभाग। हम बता दें आपको कि मिशन दक्ष को लेकर के टाइमिंग मिसमैचिंग हुआ था, उसको लेकर के टाइमिंग सही किया गया और पुनः पत्र को जारी किया गया। वहीं बीपीएससी टीआरई वन जीरो टू जीरो को लेकर के प्रभार नहीं सौंपे जाए से संबंधित पत्र निकलना शुरू हुआ है। जी हाँ, यह मैटर एक जगह का नहीं है, यह मैटर क्रमशः वहाँ स्थिति उत्पन्न हो रही है जहाँ से नियोजित शिक्षक पहले प्रभार में थे और वहाँ से वे बीपीएससी टीआरई या टीआरई टू ज्वाइन कर गए। तो अब सवाल यह है कि टीआरई वन और टीआरई टू के जो शिक्षक है प्रोबेशन पीरियड में है, साथ ही साथ है आपको बता दें कि उनकी प्रभार नहीं देने के कंडीशन उत्पन्न हुए, तभी जाकर के वहाँ के डीपीओ डीओ साहब इस पत्र को निकाल रहे हैं। जांच कमेटी की रिपोर्ट भी पॉजिटिव आ रही है। जी हाँ, जहाँ तक हम बात करें जो सूचनाएं प्राप्त हो रही है, जो जांच कमेटी बनी है उसकी रिपोर्ट भी पॉजिटिव आ रही है। आपके पदस्थापन या विद्यालय आवंटन या स्कूल टाइमिंग को लेकर के खास करके शिक्षक स्थानांतरण 15 से 20 किलोमीटर के दायरे में किए जाने की बात बाहर निकल करके आ रही है कि 15 से 20 किलोमीटर के दायरे में ही शिक्षक साथी को रखे जाना है। इस बाबत की अगर बात करें तो शिक्षक नेताओं से हुई बात या शिक्षा के नेता जो है संपर्क में जो शिक्षा विभाग के आला अधिकारी से वो इस बात को एक्सेप्टेड करते हैं कि स्थानांतरण और जो विद्यालय पदस्थापन है एक बड़ी मैटर है। संभावित हो या संभावना हो कि आपका पदस्थापन बाद में हो, लेकिन आप सक्षमता पास है, वन जीरो हो या आने वाले में टू जीरो हो, उनको राजकर्मी जिस तारीख से पास होते हैं वहाँ से दिया जाए और उन शिक्षकों का पदोन्नति और साथ ही साथ किसी प्रकार का जो वरीयता हो वो लॉस न जाए, इस पर ख्याल इस कमेटी का रहेगा। साथ ही साथ आपका अवकाश तालिका और विद्यालय टाइमिंग को लेकर भी से जो है शिक्षा विभाग इस मूड में है कि शिक्षकों को क्या दिया जा सकता है। जैसे कि आपने देखा कि के सी एस, ए सी एस के के पाठक ने किस तरह से शिक्षकों के बीच जो है मंथन कर रहे हैं, अकेले मंथन कर रहे हैं और उन्होंने माना कि शिक्षक शत प्रतिशत सही है, निरीक्षी अधिकारी को हटाया जाए और शिक्षक पर जो है शिक्षक को स्वायत्तता दी जाए उसे आगे बढ़ाने के लिए। अब सवाल ये है कि मिशन दक्ष और विद्यालय टाइमिंग जो 10 से 4 है अगर हो जाता है तो हम लोग मानेंगे, ये शिक्षा जगत के शिक्षक मानेंगे कि इस सिद्धार्थ ने एक बड़े एक्शन की ओर जा रहे हैं। साथ ही साथ है विशेष शिक्षक में आए शिक्षक साथी का जो पदस्थापन, आवंटन और अन्य संबंधी जो बातें हैं उन पर भी अमल किया जाए। आगे बात करते हैं कि अगर पे मैट्रिक्स जैसे मूल वेतन का अगर हरासमेंट नहीं होता है, जो शिक्षक साथी विशेष शिक्षक बनने जा रहे हैं, तो निश्चित ही अगर जो 50 के पार कर गए हैं बीपीएससी शिक्षक साथी, वहाँ ये शिक्षक 70 के आसपास, पैंसठ के आसपास वेतन में पहुँचेंगे, निश्चित ही पहुँचेंगे। अगर हरासमेंट नहीं किया गया, वरीयता के हरासमेंट नहीं किया गया, मूल वेतन की जो पे मैट्रिक्स होती है उसको लॉस नहीं किया गया, तब तब की एक कंडीशन है कि सत्रह हज़ार के आसपास, सत्तर हज़ार के आसपास जाएंगे। आगे बात करते हैं nmms के जो शिक्षक से के या अभिभावक के बच्चे जो पास किए हैं बिहार में, वो nmms की अप्लाई शुरू हो गया है। एक जुलाई से लेकर के आपको बता दें कि इकतीस यानी अगस्त के अंतिम महीने तक आपका यह प्रक्रिया चलेगी। उस बीच आप डॉक्यूमेंट को रेडी करके आप इसे फॉर्म फिलअप को करिएगा, यह बेहतरीन होगा, क्योंकि आप एक बार गलती करेंगे फिर दोबारा सुधार करने का मौका आपको नहीं मिलेगा। आगे बात करें वेतन एरियर को लेकर में, तो आपने देखा कि किस तरह से आवंटन प्राप्त हुआ, लेकिन एरियर की छोटी मोटी राशि आपके जिला से भुगतान की प्रक्रिया लगातार चालू है। आपको बता दें कि इसमें बक्सर की हुआ है, पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण की स्थिति एरियर को लेकर हम बात करें, वेतन को लेकर तो डिफाइन हो गया, क्लियर हो गया कि अगले सप्ताह ही होगा। वेतन विलंब हुआ, यह सवाल एस सी एस के के पाठक पर तो जरूर उठा है, क्योंकि एस सी एस के के पाठक जी जो थे इस वेतन प्रक्रिया को सही ढंग से ले गए। अब एस सिद्धार्थ को आगे बढ़ाना चाहिए, लेकिन सवाल उठा है एस सिद्धार्थ पर कि वेतन भुगतान की प्रक्रिया सही समय से नहीं होने से नाराज है शिक्षक, क्योंकि उनकी ये राशि अगर तय समय पर नहीं मिलती है तो अपने आर्थिक स्थिति को कैसे मजबूत करेंगे, जबकि विद्यालय में उनको पूरा समय गंवाना पड़ता है। निश्चित ही विद्यालय अगर दस से चार होते तो अपने बच्चे या अभिभावक या सभी को सेवा करने के या अपने को बीच रहने का मौका मिलता। इस पर मंथन तो चल रहा है, देखना यह है कि सिद्धार्थ क्या कुछ करते हैं, लेकिन पूरी तरह से वेतन भुगतान की प्रक्रिया अब आने वाले मंडे से शुरू होगी। Thanks for video watching. आज का दिन आप सभी के लिए शुभ हो।